हेलो एवरीवन, आइए नेक्स्ट लेसन देख लेते हैं। अभी तक हमने क्या देखा था? ग्रामोलॉग, पूरा ग्रामोलॉग देख लिया है, लोगोग्राम, ग्रामोलॉग, कॉन्ट्रैक्शन, फ्रेजिंग यानी Phraseography, पूरी Phraseography भी देखी। और उसी कड़ी में एक टिक रह गया था। टिक यानी जो द का फॉर्म रहता है ऐसे करके होता है, ठीक है, वो टिक। ठीक, द मैंने बताया था जैसे ऑन ए एन, ठीक, ए एन है और द के लिए आप डॉट लगा रहे थे, लेकिन जब हम फ्रेजेस में यूज करेंगे द तो उसके लिए टिक यूज करेंगे, ठीक है। तो आइए उसका कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रीक्वेंटली यूज्ड फ्रेज देख लेते हैं। Of the, of the, of the, ये दी है, T H E the, D, of the, of the. Of मैंने बता, बताया था अबव द लाइन आपका ये टिक होगा, लेकिन अगर उसी में ऐसे जोड़ दिया तो ये दी हो गया। तो ऑफ दी बहुत यूज होता है, ऑफ दी हो गया आपका, ऑफ दी। फिर ऑल दी, ऑल दी आपका बताया था above the line, the, all the. To the, to क्या बताया था, टू ऐसे होगा और ये the, to the, to the, of the, ये ऑल दी है, ओहो, ऑल दी, ठीक, all the, of the, to the. Of the में ये लाइट स्ट्रोक होगा, लाइट स्ट्रोक होगा ये ऑफ, और ये ऑल में हैवी स्ट्रोक होगा, टू दी हो गया। फिर शुड बी, शुड बी आपको, शुड आपको कैसे बताया था, रे की तरह जाएगा तो शुड और फिर बी, शुड बी, ठीक है, ठीक है। उसी में अगर शुड दी होगा तो क्या होगा, यही शुड लिया और ये टिक लगा दिया, D, S H O U L D should और T H E the, should the, should the हो गया। फिर इन दी, इन दी में एन क्या बताया था, in, in above the line होगा, इन और दी टिक लगा दिया, बस। इन दी कैसे होगा, अबव द लाइन फिर टिक, इन दी, यहां लिखेंगे इन दी, इन दी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बट दी, बट आपको क्या बताया था, ऑन द लाइन, बट उसी में टिक लगा दिया। तो यहां वाला बट दी में जो टिक होगा दी का वो अप स्ट्रोक जा रहा है, बाकी सब में डाउन स्ट्रोक जा रहा है, इसमें बट दी में ये अप स्ट्रोक जा रहा है दी का, बट दी, बट दी यानी बट दी, ठीक।
एंड दी, एंड आपका कैसे था, अबव द लाइन, शुड की तरह अबव द लाइन, उसी में टिक लगा दिया तो हो जाएगा and the, and the, and the. On the, on क्या होगा, अबव द लाइन, ठीक है, ऑन अबव द लाइन, और ये the, on the, on the. लेकिन अगर यही चीज ऑन द लाइन रहता है तो ये हो जाएगा बट, और ये अबव द लाइन है तो ऑन हो जाएगा। On but, on but, on but, on the but the, but the, ठीक है, जैसे ये वाला। एट दी, एट के लिए टी पूरा लिखेंगे और यहां टिक लगा दिया तो ये हो गया at the, at the. Can the, above the line can और दी, ठीक। कम के लिए on the line come the, come the, ये हो गया कैन दी, ठीक है। गिव दी, गिव दी, गे और दी, जी वाला गे साउंड, गे दी। डू दी, डू पूरा डू लिखा ऑन द लाइन और फिर ये हल्का सा ये लगा दिया। क्यों, अगर शॉर्ट में लिख देंगे तो ये दूसरा हो जाएगा ना, बट दी हो जाएगा, उसीलिए डी को पूरा लिखेंगे, डी दी, डू दी, है ना, हो गया do the, do the. Be the, be the and had the. Had the के लिए क्या बताया था, हैड होगा अबव द लाइन और ये दी, ये हो गया हैड दी, बी दी, ये हो गया डू दी, ये can the. Okay, put the, put के लिए क्या बताया था, अक्रॉस द लाइन पी लिख देना है, पुट उसी में दी, तो यानी put the, put the, put the, ये हो गया पुट दी, ठीक है। ये आपके टिक हो गए, टिक वाले। दी का शॉर्ट फॉर्म कितने सारे फॉर्म्स में बनेगा, इसकी प्रैक्टिस आपको करनी है, सभी की प्रैक्टिस कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें और इसी तरह से बनाना है। प्रैक्टिस करते चलें तभी ये आएगा। ये चीज़ें बाय हार्ट लर्न होनी चाहिए। मैं पहले फिर से बता, बता दूं, पहले बता चुका हूं, ग्रामोलॉग का ही पार्ट है, पूरा ग्रामोलॉग कंप्लीटली याद होना चाहिए क्योंकि वो बेसिक वर्ड्स या फ्रेजेस हैं जो बहुत ही फ्रीक्वेंटली यूज़ होते हैं, कई बार आते हैं फ्रे-, फ्रेजेस उसमें पूरे पैराग्राफ के अंदर, तो उनको, अ, बहुत आसानी हो जाती है लिखने में अगर हमें पहले से ही उसको पता हो। तो जो डिफ़िकल्ट वर्ड है बस उसी तरफ फोकस करना होता है, उसको थोड़ा बनाना होता है, ठीक है।
ऐसा।